मैं आपर यूज कर रहा हूं एक काफी इंट्रस्टिंग सा ओएस जिसमें आपको गुल प्लीस्टों बगारा देखने को नहीं मिलेंगे और काफी डिफेंट सा एक वेस मैं अपने डिवाइस में आपर यूज कर पा रहा हूं अगर आपने डिवाइस का बूट लोडर अनलॉ यूज कर रहा हूं और मैं आपको मैठेड बताऊंगा कैसे अपने डिवाइस में जी आपको इंस्टाल कर सकते काफी इंट्रस्टिंग तरीके से सिंपल तरीके से विदाओट आपको कोई भी इशूस देखने को मिलने चाहिए नहीं काफी इंट्रस्टिंग सा कंसेप्ट अबर में भी काफी सार यूजर्स ने इसके बारे में जरूर सुना होगा तो देखने क्या क्या चीज़ेस मैपको देखने को मिल जाएंगे आपको यह पर पर पी एचिस ट्रैविल सेटिंग्स जिससे आपको या आईडिया हो जाएगा कि मैं आपर यह उस कर रहा हूं इसको यह सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करेंगे इस वीडियो में मैं आपको थोड़ी से बेसिक चीज़ें बताने के बाद यह बताऊंगा कि यह जी एसे को आपने डिवाइस में कैसे इंस्टॉल कर देखिए वैसे तो काफी सार यूजर्स को इसके बारे में पता ह m2 pro, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 11, ये वो दिवाय्स इन वो दिवाय्स को शत्पोर्त करते हैं तो आप उसे बिवाय्स जाइघ चार व्य्म कर सकते हैं जो stock यानि की stock custom room यानि की custom room में वापिस आ चुका है जो मैं use कर रहा था पहले इस वीडियो के start होने से पहले तो वोसी OS में याँ पर मैं दोबारा भार भी साथ चुका हूँ GSA को मैंने delete कर दिया uninstall कर दिया DSU side loader के बारे में most probably याप लोगोंने सुना होगा अगर आपने नहीं सुना है तो उसके बारे में ही ये वीडियो है अगर आपने सुना है तो it's good DSU side loader से आप अपने किसी भी डानामिक partition device में GSA को install कर सकते हैं बस आपका जो device का boot loader है वो unlocked होना चाहिए root access enabled होना चाहिए वैसे आप ADV से भी grant कर सकते हैं एक और requirement is to keep this thing in your mind कि आप ही है अपर मैंजस question 24.1 यूज़ कर रहे हूँ अगर आप मैंजस 23 यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर unfortunately यह चीज़ काम नहीं करेगी तो make sure कि आप मैंजस 24.1 ही यूज़ कर रहे हूँ मैंजस 24.1 यूज़ कर रहा हूँ अगर आप मैंजस 23 यूज़ करेंगे तो वह चीज़ काम नहीं करेगी so don't report bugs और यह चीज़ की काम नहीं कर रही है etc. etc. मैं कोई भी module बगा रहे हैं पर यूज़ नहीं कर रहा हूँ मैं इस एप का जो data इसको clear कर दो ताकि आपको स्टार्टिंग में स्टेपस पता लग जाया चलते एप इन्फो में चलते हैं इसके storage and cache clear storage, click on okay, done अब चलते हैं इस एप की UI के अंदर UI के अंदर पहुँचने के बाद आपको का करना पड़ेगा आपके पास शामने option available है setup storage got it पे click करने के बाद आपको एक extra folder बना के इसको permission दे देनी मैंने एक already folder बनाया था called test आपको उसको log कर देना उसके बाद कुछ notice है नहीं कि आपको बूलोडर चाहिए अगर rooted नहीं है तो आप ऐसे ADB से permissions grant कर सकते हैं उसके बार में आपर बात नहीं करेंगे एक GSI file आपको चाहिए और GSI का links मैं try करूँगा आपको provide करूँगा जो GSI काम कर सकती है मैंने आप ली OS नाम का GSI जो की based on android 12 है मैंने उसको download करा हुए automatically by default आप इसका डाटा इसका यूजर डाटा का size है वह चेंज कर सकते हैं बैसे मैं आपको recommend करूँगा कि आप नहीं करें by default जो जो settings enabled है बाद आप वही करने के बाद install GSI via DSU और उसके बाद आपको प्रसीड पर क्लिक कर देना है एंड प्रसीड पर क्लिक करने के बाद को इस टाइम के लिए आपको वीट करना पड़ेगा फिर आपको मैं बदाता हूं क्या करने आगे तो जैसे वो चीज हो जाएगी सारे कुछ हो जाएगा तो आपके पास आपके डिवाइस का पास्वर्ड आपको लगाना पड़ेगा जैसे आप पास्वर्ड कर देंगे तो उसके बाद आपको एक कनफर्मेशन आप्शन आजाएगा लाइक तिस यह से इस बिंग इंस्तॉल्ड और उसके बाद आपको नॉटिफिकेशन में देखने के बल जाएगे इंस्टॉलेशन प्रॉसेस में स्टार्ट हो चुक है क्लोज आप करने के बाद आप नॉटिफिकेशन पैनल को चेक आउ क्लें रहा है री स्टार्ट में क्लिक करेंगे तो आप जीए सही में पहुंच जाएंगे काफी सिंपल से इंटरस्टिंग सी थिंग थी उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी थैंक्स ववाचिंग गट्पाइग तोल Pharaoh कर दोल चार शोल से इंटरस्ञट्ट को कर दोल्स यदिली aja क्लेकर को एक्ते सबस्क्र्ट आप वीडिए